Hello everyone, welcome to DexterChem. आज हम लोग बात करने जा रहे हैं स्ट्रक्चर ऑफ एटम के PYQs 2021 के बारे में। तो स्ट्रेट अवे अपने डिस्कशन को शुरू करने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि हम लोगों ने एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट बनाई है जो आइडियल चैप्टर कंप्लीशन का ऑर्डर होना चाहिए, जो मैंने टाइम टेबल वाले वीडियो में शेयर भी किया है। अगर वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज़ उसे देख लो, उसी सीक्वेंस में चैप्टर्स को करना, वो उन्हीं डेज में तुम्हें कंप्लीट करना पड़ेगा। और बाकी सब कुछ DexterChem dot in slash courses पे अवेलेबल है, तो वहाँ से रिट्रीव किया जा सकता है, नोट्स भी और PYQs भी। तो हम लोग 2021, 2022, 2023 और 2024 की प्लेलिस्ट को कंप्लीट करेंगे इस बारी, और हम लोग धीरे-धीरे करके अपलोडिंग करना शुरू कर देंगे। तो स्ट्रेट अवे क्वेश्चन नंबर 1 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है a proton and lithium 3 plus nucleus are accelerated by the same potential. ठीक है, if lambda of Li and lambda of P denoted the de Broglie wavelengths of Li3+ and proton respectively, then the value of lambda of Li3 Li upon lambda of P is x into 10 raised to the power minus 1. ठीक है, तो Li यहाँ पे 3 प्लस ही होगा, ये Li 3 प्लस ही होगा यहाँ पे भी। ठीक, is then the value of x is, करा round off to nearest integer करना, और गिवन है mass of Li3 plus is 8.3 times the mass of proton. तो हमें जो गिवन इन्फॉर्मेशन है पहले हम वहीं से शुरू कर लेते हैं। हमें क्या दिया है? हमें गिवन है मास। ठीक है, तो mass of Li3 plus is equal to three time eight point three times into mass of proton. ठीक है, ये हमें गिवन है। और डी ब्रॉगली वेवलेंथ हम जानते हैं lambda is equal to h upon m v होती है। अगर तुम्हें डी ब्रॉगली वेवलेंथ पता है तो तुम्हें इसका काइनेटिक एनर्जी के साथ रिलेशन भी पता होना चाहिए, या जिसका फॉर्मूला क्या आता है, lambda is equal to h upon under root of two m K. ये एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो हमें याद रखना चाहिए। ठीक है, एम वी को क्या करोगे, काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट तो आसानी से करा सकता है। कैसे करेंगे कन्वर्ट, देखना भाई जरा कि काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर होती है, हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर होती है। काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर है, हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर है। तो हम यहाँ से एम वी की वैल्यू निकाल लें तो एम इंटू के ई लिख लें, और यहाँ पे भी एक एम का मल्टीप्लाई कर दें तो ये एम वी का होल स्क्वायर हो जाएगा। दोनों तरफ क्या किया हमने, दोनों तरफ एम का मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक, तो टू एम के ई किसके बराबर हो गया, एम वी के होल स्क्वायर के बराबर हो गया। तो यहाँ से एम वी की वैल्यू जो आ गई वो under root of two m K E हो गई। तो ये फॉर्मूला यहाँ से रिवाइज हो गया हम लोगों का। और काइनेटिक एनर्जी को हम एनर्जी को इलेक्ट्रॉन वोल्ट में भी लिख सकते हैं। तो जो लैम्डा की वैल्यू हम लिखना चाहते हैं इस क्वेश्चन के लिए वो under root two m E into V लिखना चाहते हैं। ठीक, where E is the charge, where E is the charge, V is the potential and M is mass, और एच तो अपना क्या है, प्लैंक्स कांस्टेंट है, ये सबको पता ही है।
अब हमसे क्वेश्चन में क्या कह रहा है, हमसे क्वेश्चन में कह रहा है कि हमें निकालना क्या है, lambda of L I three plus upon lambda of P. तो lambda of L I three plus होगा कितना यार, एच तो वैसे का वैसा ही रहेगा, एच में तो कोई फर्क पड़ने जाना वाला नहीं है। Under root of two M mass अगर हम इन द फॉर्म ऑफ ले लें किसके, प्रोटॉन के मास को मान लेते हैं, मास ऑफ प्रोटॉन मान लेते हैं, यहाँ पे इसमें नहीं, यहाँ पे लिख लेते हैं into eight point three times mass of proton लिख दें, क्योंकि हमें प्रोटॉन से कंपेयर करना है, इंटू चार्ज हमारे पास थ्री है और वोल्टेज हमसे कहा है कि वी मान लेते हैं, ठीक। और लिथियम लैम्डा ऑफ प्रोटॉन कितना हो जाएगा, लैम्डा ऑफ प्रोटॉन हो जाएगा H upon under root of two into mass of proton. भाई ध्यान से देखते रहना, mass of proton into charge हो जाएगा कितना, वन इंटू वी। दोनों को डिवाइड कर दो तो lambda three plus upon lambda P की वैल्यू जो आ जाएगी वो एच से एच तो कैंसिल हो जाएंगे। भाई अगर डिवाइड करना चाहो तो पूरा ही लिख देता हूँ मैं, तो ये two into eight point three times mass of proton M P लिख देता हूँ, थ्री इंटू वी हो गया, इंटू ऊपर ले जाऊँ तो under root of two into mass of proton into V divided by H. ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। ये तो आसानी से चल रहा है सीधे सीधे, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं तो देखो क्या करना पड़ेगा अब हमें। इसके बाद यहाँ से क्या हुआ, इस एच से ये एच कैंसिल हो गया, टू से टू कैंसिल हो गया, एट पॉइंट थ्री तो बच गया, एम पी से एम पी कैंसिल हो गया, वी से we cancel हो गया, हो गया इतना कैंसिल आराम से। तो ये क्या बचा, क्या ये बचा one upon under root of three into eight point three. तो थ्री इंटू एट पॉइंट थ्री हो जाएगा कितना, under root of one upon root of twenty four point nine. तो ये ऑलमोस्ट फाइव है, इसे almost one upon under root twenty five लिख सकते हैं, क्योंकि हमें अप्रॉक्सीमेट आंसर निकालना तो ये वन अपॉन फाइव हो जाएगा, कैलकुलेशन करने में आसानी हो जाएगी। तो two into ten raise to the power minus one आ जाएगा रेशियो। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू अपनी आ जाएगी यहाँ पे टू आ जाएगी। एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू आ जाएगी। आसानी से बात समझ में आ गई, इसमें कोई प्रॉब्लम किसी को भी नहीं होनी चाहिए। डिस्कशन सही है, सवाल समझ में आ गया बिल्कुल आसानी से। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है according to Bohr's atomic theory. Bohr's atomic theory में अगर हम फॉर्मूला को रिवाइज करने की कोशिश करें तो, क्योंकि फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है तो हम इसे फॉर्मूला को रिवाइज कर लेते हैं। तो according to Bohr's theory, Bohr's theory क्या होता है, रेडियस जो होती है R N is equal to होती है A naught into N square by Z.
ठीक, वेलोसिटी जो होती है वो क्या होती है, two point one eight into ten raise to the power six Z by N metre per second. ठीक, काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, काइनेटिक एनर्जी होती है plus thirteen point six into Z square by N square electron volt. Potential energy होती है कितनी, माइनस ट्वेंटी सेवन। ये फॉर्मूला तुम्हें भी टिप्स पे याद होने ही चाहिए, पेपर में डिराइव नहीं किया जा सकते हैं बैठ के, बहुत टाइम लगता है। ठीक है, और टोटल एनर्जी जो होती है वो kinetic energy plus potential energy के सम के बराबर होती है, which is minus thirteen point six into Z square by N square. ठीक, तो अब देख लो जरा पहला स्टेटमेंट पढ़ो, कह रहा है kinetic energy of the electron is proportional to Z square by N square, तो ये बात तो बिल्कुल ठीक लिखी हुई है। कह रहा है the product of velocity of electron and the principal quantum number V N is equal to Z square. तो वेलोसिटी किसके प्रोपोर्शनल है अपनी, देखना भाई फॉर्मूले से वेलोसिटी प्रोपोर्शनल आ गई जेड बाई एन के, तो वी एन जो होगा वो प्रोपोर्शनल होगा जेड के, तो यानी कि सेकंड स्टेटमेंट हमारा गलत हो गया, वो जेड स्क्वायर के प्रोपोर्शनल नहीं आ रहा। ठीक, अब क्या कह रहा है, the frequency of revolution of electron is, frequency कैसे निकालेंगे, देखो ये बात समझनी पड़ेगी। फ्रीक्वेंसी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी is equals to होता है वन अपॉन टाइम। ठीक, तो हम वन अपॉन टाइम पीरियड की जगह लिख देंगे टाइम क्या होगा, time is equals to distance upon velocity. Simple बात है, डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं भाई बताओ। बात समझ में आ रही हो तो कमेंट करके जरूर बताना कि डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी लिख सकते हैं। अब देखो तुम्हें नहीं आता है तब भी तुम कर लोगे। अब इलेक्ट्रॉन सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है तो एक रेवोल्यूशन में कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, एक रेवोल्यूशन में वो करेगा टू पाई आर ट्रेवल, तो हमने लिख दिया two pi R upon velocity. तो हमें ये पता है कि जो वेलोसिटी है वो प्रोपोर्शनल है जेड बाई एन के और आर प्रोपोर्शनल है जेड स्क्वायर बाई एन के, एन स्क्वायर बाई जेड के है। ये बातें तो हमें पता है भाई पहले से, ये बातें तो पता है ना। अब यहाँ पे हमें क्योंकि प्रोपोर्शनलिटी निकालनी है तो हम प्रोपोर्शनलिटी लगा देते हैं, तो ये एन स्क्वायर बाई जेड हो जाएगा और यहाँ पे जेड बाई एन हो जाएगा। तो जो टाइम पीरियड आ जाएगा वो प्रोपोर्शनल आ जाएगा N cube by Z square के। तो फ्रीक्वेंसी जो आएगी, फ्रीक्वेंसी जो आएगी वो प्रोपोर्शनल आ जाएगी Z square by N cube के आ जाएगी। तो Z square by N cube लिखा हुआ है क्या ऊपर? ये तो नहीं लिखा हुआ, Z cube by N cube लिखा हुआ था तो गलत हो गया। Coulombic force of attraction, Coulombic force of attraction क्या होता है? कूलम्बिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है क्या, F is equals to K into Z E into E divided by R square. ठीक, तो आर किसके प्रोपोर्शनल, आर हमने ऊपर लिखा ही है, तो ये लिख लें के इंटू ई स्क्वायर अलग कर लें, ये जेड हो गया और आर हो गया प्रोपोर्शनल किसके, इसे प्रोपोर्शनल में ही ले लेते हैं ना, प्रोपोर्शनल में ही ले लेते हैं, तो ये हो गया एफ प्रोपोर्शनल हो गया किसके, Z into N square by Z का होल क्यूब होल स्क्वायर। तो एफ प्रोपोर्शनल आ गया किसके, जेड क्यूब अपॉन एन की पावर फोर के आ गया। आसान है बिल्कुल, तसल्ली से लिखो, देखो धीरे धीरे करके। सवाल लेंदी है इसलिए क्योंकि स्टेटमेंट वाला है तो इतना तो करना ही पड़ेगा इसके लिए, ये तो करना बनता ही है। ठीक, तो क्या आ गया, फोर्स आ गया किसके proportional, Z cube by N की पावर फोर, और यही हमें चाहिए था, बिल्कुल सही है। तो आंसर ये भी होना चाहिए। तो आंसर क्या आ गया, ए और डी आ गया अपने, तो डी आंसर को हमने क्लिक कर दिया। ठीक है, सवाल को तसल्ली से लगाना था, लंबा सवाल था, इतना तो करना ही पड़ेगा। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है the plot of radial distribution function of various orbitals of hydrogen against R is given. ठीक, हमें तीन ग्राफ, चार ग्राफ दिए हुए हैं और हमसे पूछा है कि plot for three S orbital. अब देखो तुम्हें ये ना पता हो कि plot for three S orbital कितना होगा, कौन सा होगा, ये नहीं जानते, लेकिन हम इस प्लॉट के बारे में ये जरूर जानते हैं कि नंबर ऑफ रेडियल नोड्स का फॉर्मूला हमें पता है। नंबर ऑफ रेडियल नोड्स जो हैं, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स जो है वो किसके बराबर होते हैं, N minus L minus one. तो for three S orbital, for three S orbital number of radial nodes किसके बराबर हो जाएंगे, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स किसके बराबर हो जाएंगे, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स हो जाएंगे three minus zero minus one, यानी कि दो। और नोड वो जगह है जहां पे इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी जीरो है, यानी कि इस फंक्शन में जीरो कितनी बार आ रहा है, तो इसमें देखो दो बार आ रहा है, तो इसमें एक नोड ये है और एक नोड ये है। ठीक, इसमें कोई नोड नहीं है, जीरो नोड। ठीक, इन्फिनिटी वाले नोड को काउंट नहीं करते और जीरो वाले को नहीं करते। इसमें आ रहा है एक नोड और हमें चाहिए कितने, दो, और इसमें आ रहा है जीरो नोड। जीरो नोड का मतलब कोई नोड नहीं है, तो दो नोड वाला ऑप्शन डी आ गया और डी ऑप्शन ए ऑप्शन में लिखा हुआ है, तो इसलिए इसे डी नहीं मार्क करेंगे, ध्यान रखना ये गड़बड़ हो जाती है। तो सिंपल आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, electromagnetic radiation of wavelength 663 nanometre is just sufficient to ionize a metal of atom of metal A. ठीक, the ionization energy of A in kilojoule per mole is round off to the nearest integer कह रहा है। ठीक है, तो हमें वेवलेंथ दी है, हमें एनर्जी निकालनी है और पर मोल निकालनी है, ध्यान रखना। तो लैम्डा is equal to क्या लिख सकते हैं, एच अपॉन सॉरी लैम्डा हमें लिखना है क्या, एनर्जी को क्या लिख सकते हैं, एस सी अपॉन लैम्डा।
एनर्जी को हम क्या लिख सकते हैं, एच सी अपॉन लैम्डा। तो एच की वैल्यू हमें दे रखी है six point six three into ten raise to the power minus thirty four into C की वैल्यू दे रखी है three into ten raise to the power eight divided by lambda में दे रखा है six sixty three into ten raise to the power minus nine और पर मोल निकालनी है तो six three six point zero two into ten raise to the power twenty three का इसमें क्या कर दिया हमने, मल्टीप्लाई कर दिया। पर मोल निकालनी थी इसलिए मल्टीप्लाई किया। तो देखो कितने भले लोग हैं, यहाँ से दो डेसिमल हटाओ इंटू हंड्रेड लिख लो और ये तो पूरा ही नंबर कैंसिल हो गया इससे। इसके डेसिमल हटाए तो यहाँ पे ten to minus seven बचा। अब ऊपर काउंट कर लो सेवन और ट्वेंटी थ्री, थर्टी और थर्टी एट, तो ये बचा कितना six point zero two into ten raise to the power plus four into three, तो ये बचा कितना eighteen point zero six into ten raise to the power four joules बचा पर मोल। या फिर इसे लिख दें तो eighty one eighty point one eighty point six into ten raise to the power four, sorry one eighty point six into ten raise to the power three joule लिख दें, या फिर one eighty point six kilo joule per mole लिख दें। तो क्योंकि अब इसे हमें round off to the nearest integer करना है, इसलिए राउंड ऑफ हम कैसे करेंगे, क्योंकि ये पॉइंट सिक्स आ गया है तो इसे हम क्या लिखेंगे, इसे हम लिखेंगे one eighty one kilo joule per mole. कई जगह पे वन एट्टी भी आंसर दिया हुआ है, तो जिन्होंने इसे राउंड ऑफ सही से नहीं किया उनका आंसर वन एट्टी आ जाएगा, जबकि आंसर क्या होना चाहिए वन एट्टी वन। ये मेंस ने बाद में ठीक भी किया था दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है, जिस बैच में मैं था दो हज़ार इक्कीस में हंड्रेड परसेंटाइल था केमिस्ट्री का, ठीक। चलो अगला देखते हैं। अगला क्या कह रहा है, the orbitals having two radial node as well as angular nodes. तो एंगुलर और रेडियल नोड के फॉर्मूले लिख लेते हैं। तो नंबर ऑफ रेडियल नोड का फॉर्मूला क्या होता है, number of radial node, radial nodes का फॉर्मूला क्या होता है, N minus L minus one. और नंबर ऑफ एंगुलर नोड्स का फॉर्मूला लिख लेते हैं यहाँ पर, नंबर ऑफ एंगुलर नोड्स कितने होते हैं, एल, ठीक। अब दो रेडियल और दो एंगुलर नोड चाहिए, तो एंगुलर नोड एल है। अब एस पी डी एफ के लिए जो एल वैल्यूज होती है वो कैसी होती है, जीरो वन टू थ्री, यानी कि हमें क्या चाहिए, डी ऑर्बिटल चाहिए। देखो ऑड वन आउट करो तो इसमें दो हैं और इसमें दो हैं नोड, ये दोनों तो ऑप्शन हो ही नहीं सकते, ठीक, ये दोनों तो गलत हो गए। तो रेडियल नोड दो थे, अब हमें दो मतलब एंगुलर नोड दो हो गए, अब हमें रेडियल नोड चेक करना है। तो फॉर फोर डी ऑर्बिटल अगर हम चेक करें ऐसे ही ऑप्शन चेक करोगे ना, फोर बी ऑर्बिटल के लिए अगर हम चेक करें तो क्या आ जाएंगे, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स कितने आ गए, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स कितने आ गए, वो आ गए N minus L minus one, और एन की वैल्यू हो गई फोर, एल की वैल्यू हो गई टू और ये माइनस वन, तो यानी कि वन आ गया। यानी कि ये भी आंसर नहीं है, तो आंसर तो हमारा क्या है, डी है। लेकिन फॉर फाइव डी ऑर्बिटल भी चेक कर लेते हैं। For five D orbital, five D orbital के नंबर ऑफ रेडियल नोड, भाई मैं इतनी बार इसलिए लिख रहा हूँ कि जिससे तुम्हें ये फॉर्मूला याद हो जाए, बिल्कुल दिमाग में बैठ जाए। नंबर ऑफ रेडियल नोड्स का, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स किसके बराबर हो जाएंगे, N minus L minus one, तो एन की वैल्यू कितनी दे रखी है, five minus two minus one, यानी कि कितने हो गए, टू हो गए। तो हमारा आंसर जो होगा वो डी ही आएगा। ठीक है, बिल्कुल क्लैरिटी से समझ में आना चाहिए, आसानी से हो जाना चाहिए तुमसे। ठीक, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला कह रहा है ball weighing 10 grams is moving with a velocity of 90 metre per second. If the uncertainty in the position of its velocity is 5% then the uncertainty in its position is, हमें बतानी और राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट इंटीजर पे। ठीक, तो पहले अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी निकाल लेते हैं। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए delta x into delta P. अगर हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल से बात करें तो delta x into delta P should be greater than h upon four pi. और मिनिमम अनसर्टेनिटी के लिए हम क्या करते हैं, मिनिमम अनसर्टेनिटी के लिए हम करते हैं कि delta x into delta P को हम किसके बराबर कर देंगे, ग्रेटर देन हटा के क्या लगा देंगे, equal to h upon four pi कर देंगे। ठीक, तो ये फॉर्मूला हम लोग यूज़ करेंगे। अब इसे यूज़ कैसे करेंगे, तो हमें पहले निकालनी है क्या कि इसे डेल्टा एक्स लिख लें, इसे एम इंटू डेल्टा we लिख लें, चलेगा काम बोलो। तो हमें डेल्टा we find out करना पड़ेगा, तो अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी निकाल लेते हैं। तो अनसर्टेनिटी, अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी क्या हो जाएगी भाई, अब देखो हमें कितने परसेंट की एरर दे रखी है, 5% की, तो अनसर्टेनिटी 5% की तो आएगी। तो uncertainty in, uncertainty in velocity कितनी हो गई, ninety upon hundred into five, मतलब ninety into five upon hundred कर दें तो ये आ गया कितना, forty five four divided by four fifty divided by hundred, यानी कि 4.5 आ गया। ठीक, तो अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी निकल गई। मास हमें एकदम फिक्स पता ही है, तो हम क्या लगा देंगे सीधे, अब फॉर्मूला लगा देंगे। तो डेल्टा एक्स हमें फाइंड आउट करना है, एम की वैल्यू 10 ग्राम दी है और वेलोसिटी का कितना आ गया, 4.5 आ गया, विच इज इक्वल्स टू किसके बराबर हो गया, और ये किस में आया है, ग्राम्स में दे रखा है, तो इसे 10 को ग्राम को केजी में कन्वर्ट करेंगे क्योंकि ऐसा यूनिट में करना होगा, तो 4.5 आ गया is equals to six point six three into ten raise to the power minus thirty four divided by four into three point one four.
ठीक, तो जब इसे सॉल्व करते हैं तो x की वैल्यू, डेल्टा x की वैल्यू आ जाएगी six point six three into ten raise to the power, यहाँ से एक जीरो गया, माइनस टू बची, इधर जाके कितनी बचेगी minus three two, thirty two divided by four into three point one four into four point five. इसे डिवाइड कर दोगे तो x की वैल्यू आ जाएगी point one one seven into ten raise to the power minus thirty two. तो ये आ जाएगा one point one seven into ten raise to the power minus thirty three metre. तो ये आ जाएगा one into ten raise to the power minus thirty three metre, क्योंकि हमें राउंड ऑफ करना था नियरेस्ट इंटीजर में, इसलिए आंसर कितना आ गया, इसलिए आंसर इसका वन आ गया। ठीक, तो मैं हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल एकदम बढ़िया से पता ही होना चाहिए, कोई और ऑप्शन नहीं है इसका। ठीक है, बात समझ में आ गई बिल्कुल आसानी से, कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम लोग आगे बढ़ सकते हैं अब, गुड टू गो। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है the number of orbitals with n equals to five and M L equals to plus two. अब M L equals to plus two हमें चाहिए और हमसे पूछा है number of orbitals with n equals to five and m equals to plus two कितने हो सकते हैं। ठीक है, तो एन इक्वल्स टू हमें फाइव दे रखा है और एम एल की वैल्यू अगर हमें प्लस टू चाहिए तो उसके लिए एल की वैल्यू या तो टू होनी चाहिए या फिर थ्री होनी चाहिए, क्योंकि एम की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होती है, एम बिलोंग्स टू कहाँ होता है, M belongs to minus L to zero to plus L, तो या तो टू में आएगी या थ्री में आएगी। अब हमें लिखना है कि अगर हम इसे ऐसे देखें कि एन इक्वल्स टू थ्री में डी ऑर्बिटल शुरू हो जाता है three D, n equals to four में three D sorry four D और फोर एफ होगा, और एन इक्वल्स टू फाइव में कौन से होंगे, four D, sorry four D और बाकी ये ऊपर से तो सब चले ही आएंगे, तो जाएंगे फाइव डी फाइव एफ और हमें एम एल तो इन्हीं दोनों में मिलेगा। ठीक, अब देखना जरा, हमें एन इक्वल्स टू फाइव में कहना है और फाइव एफ के बाद क्या जाएगा, फाइव जी भी आएगा भाई, भाई क्योंकि ये तो फाइव के लिए क्या होगा, minus five minus four minus three minus two minus one zero, फिर plus five plus four plus three plus two plus one, इस तरह से चलेगा ना। ठीक, तो फाइव जी भी होगा, तो एक ऑर्बिटल डी में ऐसा होगा जो प्लस टू में होगा, एक ऑर्बिटल एफ में होगा जो प्लस टू में होगा, और एक ऑर्बिटल जी में होगा जो प्लस टू में होगा। कितने टोटल ऑर्बिटल हो गए, तीन। सारे ऑर्बिटल नहीं काउंट करने हमें एन इक्वल्स टू फाइव के लिए पर्टिकुलर शेल के लिए काउंट करने हैं, तो कितने ऑर्बिटल ऐसे हो गए, तीन ऑर्बिटल ऐसे हो गए जिसमें एल की वैल्यू कितनी होगी, एम एल की वैल्यू कितनी होगी, प्लस टू होगी। बात समझ में आई कि एम एल की वैल्यू प्लस टू का मतलब हमने कैसे देखा, या तो एल की वैल्यू टू होगी या थ्री होगी या फोर होगी, इनफैक्ट फोर भी ले सकते हैं, तो जैसे अगर हम S P D F G कर दें तो 0 1 2 3 4 तक हो सकती है एल की वैल्यू, तो 4 भी ले सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे 5 नहीं 4 तक ही आएगा ये, ठीक है। 4 5 गलत लिख दिया मैंने, 4 तक ही आएगा क्योंकि एन जो एल होता है वो एन माइनस वन तक जाता है। एल कहाँ तक जाता है, यहाँ पे लिखते हैं L goes from, L goes from 0 to N minus one. तो for N equals to 5 L can be maximum क्या हो सकता है, 4 3 2 1 और 0 हो सकता है, ये 5 वैल्यू ले सकता है। तो हमें 2 से शुरू करना पड़ेगा, तो 2 में 3 में और 4 में होगा। तो 2 3 4 के लिए रिस्पेक्टिव ऑर्बिटल्स कौन से होंगे, डी एफ और जी वाले ऑर्बिटल्स होंगे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है हमसे कि Bohr's theory accounts the for the stability and the line of spectrum of lithium ions. ये तो फॉल्स बहुत है कि लाइन स्पेक्ट्रम को तो बोर एक्सप्लेन ही नहीं कर पाया था ना, ये तो कैसा है, ये फॉल्स है, ठीक। और अगला स्टेटमेंट कह रहा है Bohr theory was unable to explain the splitting of spectral line in presence of magnetic field. इसी को हम क्या कहते हैं, इसे हम जीमन इफेक्ट कहते हैं। ये क्या है, जीमन इफेक्ट है। तो इसे भी बोर एक्सप्लेन नहीं कर पाया, तो ये बात सही है। तो ये ट्रू हो गया और एक फॉल्स हो गया। तो एक ट्रू, पहला ट्रू, पहला फॉल्स और दूसरा ट्रू कौन सा स्टेटमेंट है, पहला ट्रू फॉल्स और दूसरा ट्रू स्टेटमेंट हमारा सी वाला है, ठीक है, डन है। अगला चलते हैं, अगला क्या कह रहा है, अगला कह रहा है certain orbital has n equals to 4 and M L equals to minus three. अब एन इक्वल्स टू 4 के लिए एल की वैल्यू कितनी होगी, एल होगा 0 1 2 3। तो एल वैल्यू 3 आने का मतलब है कि एल की वैल्यू कितनी लेनी पड़ेगी हमें, 3, ठीक। एल की वैल्यू 3 लेने के लिए मतलब ये कौन सा ऑर्बिटल हो जाएगा, थ्री एफ ऑर्बिटल हो जाएगा, मतलब फोर एफ ऑर्बिटल हो जाएगा, सॉरी कौन सा ऑर्बिटल है, फोर एफ ऑर्बिटल हो जाएगा। और एफ ऑर्बिटल के लिए नंबर ऑफ रेडियल नोड्स कितने होते हैं, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स कितने हो जाएंगे, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स हो जाएंगे n minus L minus one. Four F कैसे आया ये पता लगा, एन इक्वल्स टू 4 गिवन है और एम एल की वैल्यू 3 है, इसका मतलब वो एफ ऑर्बिटल में अदरवाइज हो ही नहीं सकती, मैक्सिमम वैल्यू ले रहा है। तो ये 4 माइनस थ्री माइनस वन, तो आंसर कितना आ जाएगा, 0 आ जाएगा। तो इसका आंसर हम क्या मार्क करेंगे, 0 मार्क कर देंगे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the light of wavelength 248 nanometer falls on a metal of threshold energy 3.0 electron volt. The de Broglie wavelength emitted from this electron is, ठीक है। तो एक हमें फॉर्मूला अगर तुम्हें याद आ रहा हो कि अगर हमें एनर्जी कैलकुलेशन ऑफ एनर्जी करनी है तो एनर्जी is equal to होता है 1240 divided by lambda in nanometre. तो जो एनर्जी आती है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाती है सीधे। याद आ रहा फॉर्मूला? नहीं याद आ रहा तो इसे ध्यान रखना। 1240 बाय लैम्डा इन नैनोमीटर यूज़ करेंगे तो एनर्जी डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन वोल्ट में आ जाएगी। तो एनर्जी कितनी आ गई? एनर्जी आ गई 1240 divided by 248 electron volt, यानी कि अगर इसे काट दें तो ये फाइव टाइम जा रहा है, तो ये फाइव इलेक्ट्रॉन वोल्ट आ गई। अब क्या हुआ, लाइट तो थी गिरी जिसकी थ्रेशोल्ड एनर्जी कितनी थी, थ्री इलेक्ट्रॉन वोल्ट थी। तो H nu is equals to हम लिख सकते हैं H nu naught plus kinetic energy. तो एच न्यू की वैल्यू हमें पाँच दे रखी है, एच न्यू नॉट की वैल्यू हमें थ्री पॉइंट दे रखी है, थ्री दे रखी, थ्री दे रखी। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी आ गई, काइनेटिक एनर्जी आ गई टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर। काइनेटिक एनर्जी कितनी आ गई, टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बराबर। ये तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वाला फॉर्मूला, भाई फॉर्मूला को डिब्बे बनाता जा रहा हूँ, ये ध्यान होने चाहिए तभी फॉर्मूले लगेंगे, ठीक। तो अब टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जब हम किस में कन्वर्ट करेंगे, जूल्स में कन्वर्ट करेंगे, तो one point six into ten raise minus nineteen से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इस एनर्जी से हम क्या निकालना चाहते हैं, इससे हम लैम्डा निकालना चाहते हैं, तो लैम्डा का फॉर्मूला हम लोगों ने पहले क्वेश्चन में लिखा था, H upon under root of two M K E कर देंगे यहाँ पर, ठीक। तो एच की वैल्यू कितनी दे रखी है, एच की वैल्यू ऊपर गिवन है, देख लो सब वैल्यू गिवन है। एच की वैल्यू दे रखी six point six three into ten raise to the power minus thirty four divided by under root of two into mass दे रखा nine point one into nine point one दे रखा, नाइन पॉइंट वन ही दे रखा, nine point one into ten raise to the power minus thirty one electron को थ्री पॉइंट टू, ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी three point two into ten raise to the power minus nineteen. तुम यार कंफ्यूज ना हो इसलिए मैं लिखे दे रहा हूँ, ठीक। तो उन्नीस और इकतीस मिलके हो गए पचास, बाहर आ गई पावर पच्चीस, पच्चीस ऊपर जाके बची नौ, ठीक। तो इसे अगर मैं एग्जैक्टली सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो इसे लिख दूँ six point six three into ten raise to the power minus thirty four divided by under root में कितना बचा, थ्री पॉइंट टू इंटू टू हो गया six point four into nine point one into ten raise to the power minus twenty five, ठीक। तो ये बच गया six point six three into ten raise to the power minus nine divided by under root of fifty eight point two four. और फिफ्टी एट पॉइंट टू फोर यार अब दो हज़ार इक्कीस में बड़े गंदे सवाल आ गए थे, तो कैलकुलेशन तो करनी ही पड़ेगी और कोई रास्ता नहीं है, है ना। तो ये सॉल्व होकर आ जाएगा point eight six five into ten raise to the power minus nine, यानी कि eight point six five into ten raise to the power minus ten. ये एंगस्ट्रॉम मीटर में आ गई, लैम्डा किसमें आ गया, मीटर में, तो ये आ गया 8.65 एंगस्ट्रॉम आ गया। तो इसे अगर हम राउंड ऑफ करेंगे तो 9 एंगस्ट्रॉम का आंसर लिख देंगे, तो ऊपर क्या आ जाएगा आंसर, 9 एंगस्ट्रॉम आ जाएगा, ठीक है। समझ में आया। हमने इस फॉर्मूले की बेहद इंपॉर्टेंस थी, इस बात को ध्यान में रखते हुए सवाल को लगाया कि हमें ये फॉर्मूला अगर याद है तो कैलकुलेशन हम बहुत सारी बचा सकते हैं, अदरवाइज सवाल तो लग जाएगा लेकिन कैलकुलेशन तो हमारी बनी रहेगी, तो कैलकुलेशन को बचाने के लिए तो ये करना ही पड़ेगा और कोई रास्ता तो है नहीं। अगले सवाल पे आ जाते हैं। अगला सवाल क्या कह रहा है, certain orbital has no angular nodes. अब कोई एंगुलर नोड्स नहीं है एंड टू रेडियल नोड्स। अब एंगुलर नोड नहीं है तो एंगुलर नोड्स होते कितने हैं? नंबर ऑफ एंगुलर नोड्स का मैं बार बार लिख रहा हूँ फॉर्मूला, देख रहे हो कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इसका मतलब याद होना चाहिए। एंगुलर नोड्स होते हैं कितने? एल। तो अगर एल की वैल्यू, if L की वैल्यू हमें दे रखी है कितनी? जीरो, यानी कि that means, that means S subshell की बात हो रही है, एस सबशेल की बात हो रही है, तो ये दोनों तो गलत ही हो गए, सॉरी ये दोनों तो गलत ही हो गए। अब ऑप्शन या तो हमारे पास क्या बचा है, या तो हमारे पास बी बचा है या डी बचा है। तो नंबर ऑफ रेडियल नोड्स हमें कितने चाहिए, नंबर ऑफ रेडियल नोड्स निकाल लेते हैं। नंबर ऑफ रेडियल नोड्स कितने हो गए, N minus L minus one, तो हो गया three minus zero minus one, यानी कि टू आ गया। तो हमारा आंसर यहीं पे सही हो गया। तो आंसर हम इसका क्या मार्क कर देंगे, आंसर इसका हम बी मार्क कर देंगे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बात समझ में आ ही रही होगी यार अब तो, है ना, काफ़ी सिंपल चल रहा है अभी तो ज़िंदगी। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या कह रहा है, कह रहा है स्टेटमेंट वन कह रहा है Rutherford's gold foil experiment can not explain the line spectrum of hydrogen atom. ये तो ट्रू बात है, रदरफोर्ड को तो इस सबसे पंचायत ही नहीं थी यार कि क्या होने वाला है। ठीक, बोर्स और model of atom contradicts Heisenberg uncertainty, uncertainty principle, ये ट्रू बात है, ये एनसीईआरटी में लिखी हुई लाइन है, बिल्कुल एनसीईआरटी रेफर करना, एनसीईआरटी में राइट हैंड साइड पे पेज पे लिखी हुई है। ठीक है, एनसीईआरटी रेफर कर लेना, दोनों ही सही बातें हैं कि बोर थ्योरी क्या बता रही थी, प्रेडिक्शन ऑफ पाथ बता रही थी, जो कि गलत बात थी। ठीक, ट्रेजेक्टरी नहीं बता सकते बोर थ्योरी से, मतलब बोर थ्योरी कह रही थी हमें ट्रेजेक्टरी पता है, और हाइजेनबर्ग कहता है कि ट्रेजेक्टरी भी नहीं पता कर सकते हैं, ट्रेजेक्टरी पता है तो पोजीशन लगभग लगभग सही हमें पता हो जाएगी। अगला सवाल क्या कह रहा है, if the Thomson model of atom was correct, अगर Thomson model of atom correct था, then the result of Rutherford foil experiment would have been, अगर थॉम्सन सही होता तो क्या होता, पॉजिटिव चार्ज सब जगह पे इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होता, तो सारे अल्फा पार्टिकल 180 पे तो नहीं आते, all alpha particle pass through तो हो ही नहीं सकते थे क्योंकि पॉजिटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, all alpha particle pass through gold foil without decrease in speed, ये भी गलत बात है, all alpha particle were deflected over a wide range of angle, क्योंकि कहीं दूर से भी निकलता ना तो ऐसे सट के निकल जाता, बच के निकलता, क्योंकि अब जो पॉजिटिव चार्ज है वो पूरे में डिस्ट्रीब्यूटेड है, इसलिए हम ये कह रहे हैं। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन तो बहुत ही बड़ा सा सवाल लग रहा है देखने में, लगाने की कोशिश करते हैं। क्या कह रहा है, a source of monochromatic radiation of wavelength 400 nanometre provides 1000 joules of energy in 10 second. When this radiation falls on the surface of sodium atom, x into 10 is to the power 20 electrons are ejected per second. Assuming that the wavelength is 400 nanometer is sufficient for the ejection of electron from the metal surface, then the value of x is. ठीक है, तो बेसिकली क्या कर रहा है कि 400 नैनोमीटर की लाइट डालने से of 1000 joule of energy for 10 second, तो हमने कितनी पर सेकंड एनर्जी डाली वो कितनी हो जाएगी, 10 सेकंड में 1000 डाली तो पर सेकंड कितनी आ गई, 100 जूल आ गई। 100 जूल एनर्जी डालने से हमें कितनी इलेक्ट्रॉन निकलना है हमें यह पता करना है, और एक इलेक्ट्रॉन निकलने के लिए हमें जो वेवलेंथ चाहिए वो हमें पता है। देखो तो एक इलेक्ट्रॉन निकलने तो हमें एनर्जी रिक्वायर्ड पर सेकंड कितनी है, एनर्जी रिक्वायर्ड, क्योंकि हमें पर सेकंड दे रखे ना, तो पर सेकंड कितनी है, थाउजेंड अपॉन टेन सेकेंड हमें दे रखा टाइम, तो ये हो गई हंड्रेड जूल पर सेकेंड। ठीक, इतनी एनर्जी चाहिए। अब energy associated with one electron कितनी आ जाएगी, energy associated with one electron कितनी आ जाएगी, वो हो जाएगी S C upon lambda. H की वैल्यू दे रखी है six point six two six into ten raise to the power minus thirty four, C की value three into ten raise to the power eight, और लैम्डा हमें पता है फोर हंड्रेड नैनोमीटर है, तो ten raise to the power minus nine कर दिया। ठीक, तो ये कितना आ गया भाई, ये आ गया six point six two six into three into ten raise to the power minus nineteen divided by four. सब कुछ सॉल्व कर दिया। ठीक, अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने इजेक्ट हुए, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इजेक्टेड कितने हो जाएँगे, will be equals to total energy, क्या हो जाएगी, total energy divided by number of energy of one electron, energy of one electron. यही तो होगा भाई कि हमें टोटल एनर्जी पता है और एक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी हमने फाइंड आउट कर ली, तो क्या करेंगे, दोनों को डिवाइड मार दो, खत्म हुआ काम। तो कितना आ गया, टोटल एनर्जी थी सौ इंटू फोर ऊपर हो गया, डिवाइडेड बाई आ गया six point six two six into three into ten raise to the power nineteen को ऊपर ले गए तो प्लस नाइनटीन हो गया। ठीक, तो ये कितना आ गया, ये आ गया कितना हमारे पास, इसे जब सॉल्व कर दोगे तो ये मान लो ऐसा आ गया four hundred into ten raise to the power plus nineteen divided by छः तीन अट्ठारह, छः तीन दूनी छः और एक सात, अठारह आठ, अठारह और एक उन्नीस। ठीक, तो इसे लिख लें फोर्टी इंटू, देखो स्मार्टली लिखो क्योंकि इंटू ट्वेंटी जो निकालना तो इसे टेन रेज टू ट्वेंटी कर दो, divided by nineteen point eight seven कर दो, एट सेवन एट कर दोगे तो ये ऑलमोस्ट ट्वेंटी मान के इसे ट्वेंटी पॉइंट जीरो वन टाइप के कुछ आ जाएगा, टू पॉइंट जीरो वन आ जाएगा। तो आंसर कितना लिख देंगे, टू लिख देंगे, सही, क्योंकि हमें इंटू टेन रेज टू ट्वेंटी के फॉर्मेट में लिखना था इसलिए ऐसा लिख दिया। तो आंसर कितना आ गया इसका, आंसर इसका आ गया टू। ठीक है, बात समझ में आई गई होगी। सिंपल तरीका था कि हमने पहले पर सेकंड इलेक्ट्रॉन की एनर्जी निकाली, फिर हमने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी निकाली और टोटल एनर्जी को इलेक्ट्रॉन से एक एनर्जी, एक इलेक्ट्रॉन की एनर्जी से डिवाइड कर दिया, जिससे हमें ओवरऑल एनर्जी पता लग गई। ठीक, अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है an accelerated electron has a speed of 5 into ten to the power six metre per second with an uncertainty of 0.02%. The uncertainty in finding its location while move motion is x into ten to minus nine meter, then the value of x. तो ये तो प्रीवियस क्वेश्चन की तरह ही है बिल्कुल ठीक। तो इसमें अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी कितनी आ गई, अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी कितनी आ गई, अनसर्टेनिटी इन वेलोसिटी जो आ गई वो आ गई five into ten raise to the power six into point zero two और उसका परसेंट, ठीक। तो ये बचा कितना, ये बचा, इसे कर दें तो ये point one into ten raise to the power कितना बचा, point one into ten raise to the power six divided by ten, तो ये बचा ten raise to the power three metre per second की इसमें अनसर्टेनिटी बची, ठीक। तो हमें पता है कि delta x into delta V M delta V, वही मैं पूरा ही लिख देता हूँ, तुम लोग कहते हो सर लिखते नहीं हो पूरा। तो delta x into delta P किसके बराबर होगा, एच अपॉन फोर पाई के, और इक्वल टू इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हमें मिनिमम अनसर्टेनिटी रखनी है। तो delta x into M into delta V is equal to H upon four pi लिख दें इसे। मोमेंटम को हमने एम इंटू डेल्टा we लिख दिया, डेल्टा एक्स हमें फाइंड आउट करना है और एम की वैल्यू हमें दे रखी है nine point one into ten raise to the power minus thirty one और डेल्टा we की वैल्यू है थ्री, ये हो गया six point six three into ten raise to the power minus thirty four divided by four into three point one four. Almost same सवाल है, बिल्कुल इसमें तो परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं। तो डेल्टा एक्स की जो वैल्यू आ गई वो आ गई कितनी, six point six three into divided by nine point one into four into three point one four, और पावर कितनी बची यहाँ पे अट्ठाईस बची और यहाँ पे चौंतीस, तो ten raise to minus six आ गया, ठीक। इस सबको डिवाइड करेंगे तो zero point zero five eight into ten raise to the power minus six आ जाएगा, तो ये लगेगा fifty eight into ten raise to the power minus nine metre, तो ये आ जाएगा फिफ्टी एट आंसर। मीटर में ही निकालना था, बिल्कुल ठीक, सही। अब कैलकुलेशन वाला पार्ट तो यार कर ही लोगे, कैलकुलेशन तो लिखनी ही पड़ेगी और करना पड़ेगा, मैं तो मतलब इसे डिवाइड तो कर ही लोगे, मैं ये मानता हूँ, इतना तो समझदार हो ही तुम लोग। अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल कह रहा है the spin only magnetic moment in Bohr magneton for free T I three plus V two plus and scandium plus ion are respectively. अब सबके लिए हमें क्या बताना है कि magnetic spin only magnetic moment होता क्या है। स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट होता है, स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला क्या होता है भाई, अगर नहीं याद है तो रिवाइज करो, कितना होता है, under root of N into N plus two Bohr magneton, where N is number of, N क्या है, number of अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है। ये क्या है? नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है। अब टाइटेनियम का एटॉमिक नंबर हमें दे रखा है पहले कितना, 22। तो 22 के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो ए आर, ए आर तो ये जानते ही हो, A R four S two three D two लिखेंगे। तो टाइटेनियम प्लस थ्री का कॉन्फ़िगरेशन क्या लिख देंगे, A R three D one. जब इलेक्ट्रॉन निकालेंगे तो किससे निकालेंगे, फोर एस से। तो इसमें नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने आ गए, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स इसमें आ गए 1। ठीक, तो इसके लिए जो म्यू की वैल्यू आ गई वो आ गई under root of one into one plus two, यानी कि under root of three which is equal to one point seven three. Correct. चलो बढ़िया। अगला कौन सा है, अगला है वेनेडियम। वेनेडियम का एटॉमिक नंबर देखो गिवन है तुम्हें 23 गिवन है, बिल्कुल तुम्हें एटॉमिक नंबर भी याद रखने की जरूरत नहीं है। तो 23 के लिए क्या लिखेंगे, A R four S two three D three, four S two और थ्री डी थ्री। तो वेनेडियम पे कितना चार्ज लगाना है, वेनेडियम पे प्लस टू लगाना है। तो twenty three V two plus का कितना आ जाएगा, A R three D three. अब थ्री डी थ्री को बनाने की कोशिश करोगे तो कैसे बनाओगे, तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन इसमें, तो म्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, under root of three into three plus two, यानी कि रूट ऑफ फिफ्टीन, यानी कि थ्री पॉइंट एट सेवन के लगभग वही दी होगी। ठीक है, इतनी आ गई। तो अब अगला क्या है हमारे पास, स्कैंडियम प्लस थ्री है, तो स्कैंडियम का एटॉमिक नंबर 21, तो ये A R four S two three D one. सरल सवाल है भाई ये, 21 स्कैंडियम प्लस थ्री लिखेंगे तो क्या लिख देंगे, ए आर, बाकी थ्री डी जीरो आ गया, तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने आ गए, जीरो, तो म्यू की वैल्यू भी कितनी हो गई, जीरो। तो आंसर आया 1.7, 3.87 और 0, तो आंसर इसका क्या आ गया, डी आ गया। ठीक, अब क्या कर रहा है, the number of electron that vanadium has in p orbitals is equals to, vanadium के पी ऑर्बिटल्स में कितने इलेक्ट्रॉन है जरा काउंट कर लो। तो वेनेडियम का एटॉमिक नंबर 23 है, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D three. तो छः इलेक्ट्रॉन यहाँ पे और छः यहाँ पे, तो टोटल कितने हैं, 12 इलेक्ट्रॉन्स हैं। इसे हाईलाइट कर लो, छः ये वाले रहे और छः ये वाले रहे, तो पी ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, बारह इलेक्ट्रॉन्स हो गए, खत्म हो गया सवाल। सिंपल इजी गोइंग, कोई दिक्कत नहीं, मज़ेदार था। अरे ऐसे ही सवाल आ रहे हैं, ठीक, सरल सरल है, आसानी से हो जाने चाहिए। अगला क्या कर रहा है, the azimuthal quantum number for the valence electron of gallium plus ion is. तो पहले गैलियम का एटॉमिक नंबर 31 दिया है, तो इसके लिए हम क्या लिख लें, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो लिख लें A R four S two three D ten और क्या लिख दें, फोर एस के बाद क्या आता है, four P, four P one. तो गैलियम थर्टी वन प्लस का कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, A R four S two three D ten हो जाएगा, हो जाएगा। अब पूछ रहा है azimuthal quantum number of the valence electron, valence electron कौन सा है, फोर एस वाला, तो ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि हम निकालेंगे तो बाहर वाले से, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन के लिए एजीमुथल क्वांटम नंबर यानी कि एल की वैल्यू कितनी है फॉर फोर एस, एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एल की वैल्यू हो जाएगी जीरो, जो कि एजीमुथल क्वांटम नंबर है, तो आंसर लिख देंगे जीरो। अगला सवाल क्या कर रहा है, अगला सवाल कह रहा है the wavelength of electron accelerated from the rest to a potential difference of 40 KV is x into ten raise to the power minus twelve metre, the value of x is. अब हमें क्या पता है, वेवलेंथ पता है और हमें पोटेंशियल डिफरेंस दे रखा है, तो हमारा लैम्डा निकालने का पर्पज है, तो लैम्डा की वैल्यू क्या होती है, H upon under root two M K E, two M E V, two M E V होती। अब टू एम ई वी आ गई ये, ठीक, तो हम क्या करेंगे, इसे वैल्यू निकालो, लैम्डा की वैल्यू हो गई, एच की वैल्यू हो गई six point six two six into ten raise to the power minus thirty four divided by under root of two M, electron का मास हो गया nine point one into ten raise to the power minus thirty one, E की वैल्यू हो गई फोर्टी इंटू ई की वैल्यू हो गई चार्ज है तो one point six into ten raise to the power minus nineteen, और ये हो गया forty into ten raise to the power three, ठीक। तो इस डेसिमल से ये फोर्टी का फोर कैंसिल हो गया, तो हो गया ये कितना, ये कितना आ गया बताओ वही, तो ये आ गया six point six two six into ten raise to the power minus thirty four divided by, power गिन लो पहले, ये पचास हो गई, पचास में से तीन के अड़तालीस हो गई, और इसे भी हटा देते हैं तो बची कितनी, पचास में से तीन के सैंतालीस बचे, और एक डेसिमल भी हटा देते तो अड़तालीस बची, तो two into ninety one into sixteen into four into ten raise to the power minus twenty minus root के अंदर ही रखते फोर्टी एट, ठीक। तो ऊपर पावर चली गई तो ये बच गया कितना, और ये चार सोलह और चार दोनों बाहर आ गए, तो ये आ गया six point six two six into ten raise to the power minus ten बचा। अंडर रूट के बाहर जो नंबर आ गया वो आ गया, बचा अंदर कितना नाइन्टी वन इंटू टू, और ये बाहर आ गया कितना चार और दो आठ, ठीक। तो वन एट्टी टू बचा, तो यार अब इसका तो अंडर रूट लेना ही पड़ेगा, तो six point six two six into ten raise to the power minus ten divided by eight into under root of one eighty two, इसे आप सॉल्व कर दोगे तो zero point zero six one three into ten raise to the power minus ten आ जाएगा, तो आ जाएगा six point one three into ten raise to the power minus twelve metre. तो जो आंसर लिखेंगे उसका क्या लिख देंगे, सिक्स लिख देंगे, तो सिक्स आ जाएगा। यहाँ पे ट्वेल्व के फॉर्मेट में ही निकालना था, ठीक है। कैलकुलेशन है, फॉर्मूला तो छोटा सा था, आसानी से लग जाना चाहिए था, लेकिन कैलकुलेशन भारी भरकम है तो उसे हमें यूज़ करना पड़ेगा। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला कह रहा है fifty watt bulb emits monochromatic light, red light of wavelength this, the number of photons emitted per second by the bulb is. तो हमें पावर दे रखी है, तो हमें एनर्जी दे रखी है पर सेकंड, तो यह एनर्जी हमें कितनी दे रखी है, एनर्जी is equal to हो जाएगा पावर इंटू टाइम, तो जाएगा फिफ्टी इंटू वन यानी कि fifty joules. Energy of one photon कितनी आ गई, ये बिल्कुल इलेक्ट्रॉन वाले सवाल जैसा ही है। Energy of one photon, energy of one photon कितनी आ जाएगी, एस सी अपॉन लैम्डा, तो six point six three into ten raise to the power minus thirty four into three into ten raise to the power eight divided by lambda is seven ninety five into ten raise to the power minus nine. ठीक, तो मैं तो इसे कैलकुलेट करने के मोड में कभी नहीं होता हूँ। सिक्स पॉइंट सिक्स थ्री इसे ऐसे ही रहने देते, लास्ट में ही एक बार कैलकुलेशन करेंगे, क्या पता, क्या पता कि कुछ कट जाए। ठीक, तो नंबर ऑफ फोटॉन्स कितने आ गए, number of photons will be equals to total energy upon energy of one photon. Energy of one photon, सही है। तो वन फोटोन टोटल एनर्जी कितनी थी, फिफ्टी, ये हो गया नाइन सेवन नाइन्टी फाइव ऊपर चला गया, divided by six point six three into three into ten raise to the power minus seventeen से प्लस सेवनटीन हो गया ये। ठीक, थ्री से कैंसिल हो जा रहा लग रहा है, तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री फाइव जा। ठीक, तो ये हो गया कितना, ये हो गया fifty into two sixty five divided by six point six three into ten raise to the power seventeen. और इसे सॉल्व करना चाहो तो इसे लिख दें कितना, इसे लिख दें पचम पच्चीस, पाँच छः तीस, दो बत्तीस, पाँच दूनी दस और तीन तेरह। ठीक, divided by six point six three into पाँच दूनी दस और तीन तेरह, सही कर रहा हूँ ना, पाँच पच्चीस, पाँच तीस, दो बत्तीस, ठीक है, into ten raise to the power eighteen हो गया। ये ऑलमोस्ट टू हंड्रेड टाइम्स होगा, ये ऑलमोस्ट कितना होगा, टू हंड्रेड टाइम्स होगा, तो इसे लिख दें one ninety nine point eight into ten raise to the power eighteen, यानी हो जाएगा one point nine nine into ten raise to the power twenty, यानी कि two into ten raise to the power twenty लिख देंगे आंसर। तो आंसर कितना आ जाएगा इसका, टू आ जाएगा। ठीक, अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा था value of magnetic quantum number for the outermost electron of Z N plus. अब जेड एन का एटॉमिक नंबर होता है थर्टी, तो जेड एन प्लस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, A R three D ten और फोर एस वन। तो इसके लिए मैग्नेटिक क्वांटम नंबर एम की वैल्यू कितनी होगी, ज़ीरो, क्योंकि एल भी कितना है ज़ीरो, एन की वैल्यू कितनी है फोर और एस की वैल्यू कितनी होगी, हाफ होगी। ठीक, तो एम की वैल्यू पूछी तो एम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। क्वांटम नंबर्स में वैल्यू निकालना आसान काम है, कोई दिक्कत की बात किसी को भी नहीं होनी चाहिए। अगला कह रहा है कि जर्मेनियम है thirty two in its ground state configuration, X S X completely filled orbitals with M L equals to zero. तो एक्स कंप्लीटली फिल्ड ऑर्बिटल्स हैं जिनमें एम एल ज़ीरो है, तो ऐसे देखते हैं जर्मेनियम थर्टी टू का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो, क्या होगा, one S two, two S two, two six, three S two, three P six, four S two, three D ten और फोर पी टू। ठीक, तो completely filled orbital with M L equals to zero, तो एम एल किसमें ज़ीरो होगा, for S orbitals, for all S orbitals and P orbitals के लिए, पी ऑर्बिटल्स के लिए एम एल ज़ीरो एक कंडीशन होगी for one orbital. P orbitals में केवल एक ऑर्बिटल के लिए एम एल ज़ीरो होगा, तो इसमें किसमें हो जाएगा, एक दो, नंबर ऑफ क्या निकालना है, ऑर्बिटल्स निकालने, एक दो तीन इसमें होगा, चार पाँच छः सात। डी में भी क्या होगा, डी ऑर्बिटल में भी कितना होगा, डी ऑर्बिटल में भी एम एल ज़ीरो केवल एक ही ऑर्बिटल के लिए होगी, और वो भी कंप्लीटली कैसा है, फिल्ड है, वो भी कंप्लीटली कैसा है, फिल्ड है। तो एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी सेवन ऑर्बिटल्स ऐसे आ गए, तो एक्स की वैल्यू सेवन लिख दी। अगला क्या कह रहा है, अगला कह रहा है the number of photons emitted by a monochromatic infrared range finder of power one million watt. ठीक है, पावर कितनी है, वन मिली वॉट है, sorry milli watt, and wavelength of hundred thousand nanometre in point one second is X into ten raise thirteen. में फिर से वही सवाल आ गया, एनर्जी हमें दे रखी है तो मतलब पावर दे रखी है, तो energy is equal to power into time कर देंगे।
पावर हमें दे रखा है one into ten raise to the power minus three और टाइम दे रखा है पॉइंट वन, तो हो गया ten raise to the power minus four joules. Energy of one photon निकाल लेते हैं, फिर से वही सवाल है, बार बार आ रहा है, एनर्जी ऑफ वन फोटोन। एक सवाल लगा लो, एक ही साल के पेपर के हैं तो ये मतलब आ भी सकते हैं एक जैसा सवाल, तो मैं सारे ही लगा दे रहा हूँ। Eight six point six three into ten raise to minus thirty four into three into ten raise to the power eight divided by lambda कितना दिया हुआ है, लैम्डा दिया है thousand into ten raise to the power minus nine. कितने भले लोग हैं। तो नौ में से तीन गया छः बचा, छः और आठ चौदह बचे, तो टेन रेज टू पावर ट्वेंटी आ गया। Six point six three into three into ten raise to the power minus twenty आ गया, सिंपल ये तो ठीक। तो इसे कर दें nineteen point eight nine into ten raise to the power minus twenty joules आ गई एनर्जी। तो टोटल नंबर ऑफ फोटॉन्स कितने आ गए भाई, total number of photons, total number of photons कितने आ गए, टोटल एनर्जी कितनी है। अब मैं फॉर्मूला डायरेक्ट लिख दूँ तो ten raise to the power minus four divided by nineteen point eight nine into ten raise to the power minus twenty. तो ऊपर गया तो बचा ten raise to the power sixteen बचा, divided by nineteen point eight nine बचा, ठीक। तो ये इसे जब डिवाइड करा तो आ गया point zero five zero two into ten raise to the power sixteen, यानी कि fifty point two into ten raise to the power plus thirteen. तो आंसर कितना आ गया, फिफ्टी आ गया हमारा आंसर फाइनल, ठीक। अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल कह रहा है, अगला सवाल बेहतरीन सवाल है जिसे एडवांस में पूछा जा चुका है, तो इसे जरा डेराइव करेंगे। कह रहा है the kinetic energy of an electron in the second Bohr orbit is given orbit of hydrogen atom is equal to h square upon x into m a naught square. The value of ten x is, a naught हमारे पास बोर्स रेडियस है, ठीक है। तो हमें पता है क्या कि जो एम वी आर है बोर्स, बोर के हिसाब से वो कितना होता है, N H upon two pi होता है। तो यहाँ से वेलोसिटी की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी N H upon two pi into one upon M R आ जाएगी, आ जाएगी। और हम काइनेटिक एनर्जी को जानते हैं, kinetic energy is equal to होता है half M V square. Kinetic energy किसके बराबर है, हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर। तो यहाँ से लिखते हैं हाफ एम वी की जगह रख दें क्या, एच अपॉन सेकेंड ऑर्बिट है तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, टू, ठीक है। सेकेंड ऑर्बिट है तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, टू हो गई, एन की वैल्यू टू हो गई और एन की वैल्यू यहाँ पर लिख दी कितनी, टू, और अपॉन इसे v की वैल्यू यहाँ से रख दें। अच्छा पहले r को सॉल्व कर लेते हैं, इसे थोड़ा रुक जाओ, काइनेटिक एनर्जी को पहले r को सॉल्व कर दो। अब देखो जरा r को कैसे सॉल्व करेंगे। हम ये भी जानते हैं तो v की वैल्यू ये निकल आई, और हम ये भी जानते हैं कि K Z E square by R square जो होता है वो M V square upon R होता है। तो एक आर से एक आर कैंसिल कर दिया तो K Z E square upon R की वैल्यू हो गई एम वी स्क्वायर के बराबर, ठीक। तो यहाँ से अगर हम K Z E square upon R को एम की जगह लिख दें एम और वी की जगह लिख दें N H upon two pi into M into R का होल स्क्वायर, ठीक। तो ये आ जाएगा कितना, आर की वैल्यू आ जाएगी जो वो आ जाएगी कितनी आ जाएगी, आर इधर जाएगा ऊपर तो ये हो जाएगा N square H square divided by four pi square into four pi square, R इधर मल्टीप्लाई होकर इधर जाएगा तो four pi square into K Z E square बचेगा ये। फॉर हाइड्रोजन एटम क्या हो जाएगा, फॉर एच एटम कितना हो जाएगा, एच एटम जेड की वैल्यू वन हो जाएगी और एन की वैल्यू वन हो जाएगी, तो बोर्स रेडियस जो आ जाएगी वो ए नॉट हो जाएगी और ए नॉट की वैल्यू आ जाएगी कितनी, ए नॉट की वैल्यू जो आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी यहाँ पे, ए नॉट की वैल्यू कितनी आ गई, ए नॉट की वैल्यू जो आ गई वो आ गई कितनी, H square upon four pi square into K E square आ गई इतनी, ठीक। अब कह रहा है क्या कि ए not Bohr's radius है, ठीक है। अब जरा देखना भाई, ए नॉट की वैल्यू ये आ गई। अब ए नॉट के टर्म में we not की वैल्यू निकाल लो यहाँ से, तो वी की वैल्यू आ गई N H upon two pi into M, sorry one upon M की value in terms of R रख देते हैं। आर को अगर हम वन मान लें, मतलब आर की वैल्यू हम यहाँ पे रख दें उठा के, तो लिख दें क्या, इसे हम क्या लिख दें, वेलोसिटी कितनी आ जाएगी यहाँ से, वेलोसिटी आ जाएगी two M A naught into two, ठीक, ए not into two आ जाएगी, ठीक है। यहाँ तक बात क्लियर हो गई। यहाँ तक बात कैसे आ गई, हम लोग यहाँ कहाँ पहुँच गए, यहाँ से हमने यहाँ से आर की वैल्यू उठा के, आर की वैल्यू उठा के यहाँ पे पुट कर दो ए नॉट के फॉर्म में और ए की वैल्यू डाल दो यहाँ पे, ठीक। तो वेलोसिटी की ये वैल्यू आ गई, तो वेलोसिटी की जो वैल्यू आ गई वो आ गई हमारे पास, अगर हम ए नॉट ले रहे हैं तो एन की वैल्यू तो वन ही हो जाएगी, तो ये आ जाएगी H upon four pi M A naught, ठीक। अब ये आ गई वैल्यू यहाँ पे, तो इसे काइनेटिक एनर्जी निकालो। काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर आ जाएगी, काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर, तो आ गई हाफ एम की वैल्यू हो गई एम वी की वैल्यू हो गई H upon four pi M A naught का होल स्क्वायर। तो ये हो गया one upon two into M into H की वैल्यू कितनी हो गई, H की वैल्यू कितनी हो गई, एच की वैल्यू तो एच स्क्वायर ही रखनी है, अपॉन सिक्स सोलह into pi square into M square into A naught square आ गई। तो एम से एम की वैल्यू कैंसिल हो गई, ठीक। तो ये हो गया one by two into H square, one upon two को लिखूँ इसे वन बाई थर्टी टू लिख दूँ सीधे, तो H square upon thirty two into pi square M A naught square आ गया। क्या क्या आ गया ये, ये आ गया काइनेटिक एनर्जी, ठीक। ये आ गई क्या काइनेटिक एनर्जी। अब हमें काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर रखनी थी, एक्स ए नॉट के बराबर रखनी थी, ठीक, एक्स एम ए नॉट के बराबर, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, एक्स की वैल्यू आ गई thirty two into pi square के बराबर, जो आ गई three thirty two into three point one four का होल स्क्वायर, जो आ जाएगी कितनी, भाई थोड़ा गंदा सवाल है, लंबा तो लगेगा ही, थ्री पॉइंट, तो हमें टेन एक्स की वैल्यू बतानी थी, तो टेन एक्स की वैल्यू आ गई थ्री वन डबल फाइव, ठीक है। पूरा डेरिवेशन करना पड़ेगा तभी आंसर आएगा, और आंसर आ जाएगा लेकिन अगर ढंग से करोगे तो, ठीक है, ठीक। अब आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, A metal surface is exposed to 500 nanometer of radiation. The threshold frequency of the photoelectric current is this. The velocity of ejected electron is. तो ये तो सिंपल है, सीधा लगा दो कि फॉर्मूला यूज कर लें फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का, H nu is equal to H nu naught plus half M V square कर देते हैं। कह क्या रहा है क्वेश्चन में कि हमसे कह रहा है कि वेवलेंथ हमें दे रखी है और फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी दे रखी है, तो हमें वेलोसिटी ऑफ इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन निकालनी है, ठीक है। तो H into C upon lambda कर दें इसे इक्वल्स टू, और इसे तो एच इंटू हमें दे रखी है कितनी, four point three into ten raise to the power fourteen, और हाफ एम की वैल्यू हो गई नाइन पॉइंट नाइन ही दे रखी, चलो ये तो बहुत बढ़िया, nine into ten raise to the power minus thirty one into velocity हमें फाइंड आउट करनी है। एच की वैल्यू दे रखी है six point six three into ten raise to the power minus thirty four into C की वैल्यू दे रखी है three into ten raise to the power eight और डिवाइडेड बाई हमें दे रखा है कितना five hundred into ten raise to the power minus nine. तो एच की वैल्यू तो यहाँ पे भी लिखनी पड़ेगी six point six three into ten raise to the power minus thirty four into three into ten raise sorry into four point three into ten raise to the power fourteen plus one by two, इसे वन बाई टू को लिख दें four point five into ten raise to the power minus thirty one into V square. ये हो गया बीस, मतलब नौ और आठ सत्रह, और सत्रह चौंतीस बचा, सत्रह में दो गए उन्नीस बचा, तो ये बचा कितना six point six three into ten raise to the power minus nineteen into three यहाँ से सात गया, हाँ, उन्नीस ही बचा, डिवाइडेड बाई पाँच बचा ये, और ये हो गया कितना six point six three into four point three into ten raise to the power minus twenty plus four point five into ten raise to the power minus thirty one into V square. ठीक, इस सबको जरा सॉल्व कर दें तो, तो ये आ जाएगा nineteen point eight nine divided by five minus, minus कर दें इसे six point six three into ten raise to the power point four three into ten raise to the power minus nineteen बाहर ले लें, is equal to हो गया four point five into ten raise to the power minus thirty one into V square. ये इससे कैंसिल हो गया, यहाँ पे बची पावर बारह। ठीक, इसे पूरे को सॉल्व कर दिया तो ये बचा one point one two seven one into ten raise to the power nineteen तो ख़त्म ही हो गई, divided by four point five is equal to V square. ठीक, और इंटू पावर बची ten raise to the power बारह यहाँ पे आ गई। ठीक भैया, गणित है और कुछ नहीं है इसमें, बिल्कुल मैं बुद्धि तो पहला फॉर्मूला लगाते ही खत्म हो गया ना सवाल तो। तो वेलोसिटी की value ten raise to the power six के ऑर्डर में आनी चाहिए, तो आ जाएगी point two five into ten raise to the power twelve. V square की वैल्यू, तो वी की वैल्यू जो आ जाएगी वो आ जाएगी कितनी, five into ten raise to the power five. तो velocity five into ten raise to the power five लिखनी है। कुछ नहीं करना था सवाल में, बस केवल और केवल कैलकुलेशन थी, लिखनी थी कैलकुलेशन को और सवाल लग जाना था। ठीक है, अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है कि given below are the two statements. ठीक है, कह रहा है कि according to Bohr's theory of Bohr's model of an atom, qualitatively the magnitude of velocity of electron increases with increase in positive charge. तो वेलोसिटी किसके प्रोपोर्शनल है, Z by N के। ठीक है, positive charge on the nucleus and there is no strong hold on the electron by the nucleus. कह रहा है कि qualitatively the magnitude of velocity increases with decrease in positive charge, ये तो गलत हो गया यहीं पे, पॉजिटिव चार्ज के तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो ये तो फॉल्स है। कह रहा है according to Bohr's theory of atom qualitatively the magnitude of velocity increases with decrease in principal quantum number, तो वेलोसिटी ये तो सही लिखा है क्वांटम नंबर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो ये ट्रू हो गया, तो आंसर आ गया हमारा सी। और इस तरह से हम लोगों ने इस चैप्टर के सारे PYQs 26 आए थे वो सारे कंप्लीट कर लिए। धीरे धीरे करके हम लोग 2021 को कंप्लीट करेंगे। पहले तो अब वीडियोस आते रहेंगे, तो स्टे कनेक्टेड, अच्छे से पढ़ते रहो। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है, औरों को बताना है, जूनियर्स सीनियर्स की जिम्मेदारी है कि जूनियर्स को बता के जाएं यार, क्योंकि अब हम लोगों को आगे का रास्ता तय करना है जल्दी से। ठीक है, चलो मिलते हैं तब तक के लिए, thank you very much, take care, bye bye, ध्यान रखना अपना।